आपके द्वारा अनजाने में की गई कुछ गलतियों की वजह से बच्चे को गर्भ में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है और बच्चा विकलांग हो सकता है। वैसे कंसीव करने के बाद हर माँ यही सोचती है कि उसका बच्चा एकदम स्वस्थ पैदा हो। इस बारे में डॉक्टर का भी यही मानना है कि ड्यूरिंग pregnancy माँ के द्वारा की गई छोटी-छोटी गलतियों के कारण शिशु में विकलांगता आती है। वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, इसलिए आप इसे लास्ट तक ज़रूर देखें और आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकती हैं। सो फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। पहली बार माँ बन रही होती हैं जो लेडीज़, उनके साथ साथ हर pregnant महिला भी यही चाहती है कि उसका बच्चा फिजिकली और मेंटली स्ट्रांग हो, उसके विकास में कोई कमी ना आ जाए। इसके अलावा जब आप pregnant होती हैं तो आपको एडवाइस देने वाले भी कई लोग मिल जाएंगे। उनकी बातें सुनकर कभी-कभी बहुत ज़्यादा टेंशन भी होने लगती है, क्योंकि वह आपसे बोलेंगे कि अगर तुम्हारे अंदर यह सिम्टम्स हैं तो तुम्हारा बच्चा स्वस्थ है और यह सिम्टम्स नहीं हैं तो इसका मतलब है कि तुम्हारे बच्चे को कोई ना कोई प्रॉब्लम है। तो यह सारी बातें भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूज करती हैं। चलिए तो अब हम बात करते हैं कि वह आपके द्वारा की गई कौन सी गलतियां हैं जिससे आपका बच्चा गर्भ में विकलांग हो जाता है। ड्यूरिंग pregnancy महिला के शरीर में कई तरह के चेंजेस आते हैं, इसमें हार्मोनल बदलाव भी शामिल हैं। इसकी वजह से आपको समय-समय पर कुछ खास और अलग खाने का मन करता है, जैसे कि खट्टा, चटपटा आदि। लेकिन pregnancy में ऐसा करना आपको तो संतोष पहुंचा देता है, बट आप इसका ज़्यादा सेवन करती हैं तो फिर बच्चे पर इसका बुरा इफेक्ट पड़ता है, जिससे उसमें विकलांगता के खतरे बढ़ जाते हैं। पहला बचाव, यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम है जैसे कि थायराइड, सिस्ट और आपको वीकनेस लगती है तो आप pregnancy कंसीव करने के तीन महीने पहले से ही अपने टेस्ट अवश्य करवा लें और पहले से ही आपको उनकी आवश्यक मेडिसिन लेना स्टार्ट कर देना चाहिए, जैसे कि फॉलिक एसिड की टैबलेट लेना शुरू कर देना है ताकि आपकी बॉडी में और आगे चलकर शिशु को खून की कमी ना हो। साथ ही थायराइड की भी मेडिसिन आपको टाइम टू टाइम लेनी है। दूसरा इफेक्ट, यदि आप चाहती हैं कि आपकी pregnancy में कोई भी कॉम्प्लिकेशन ना आए, आपका बेबी हेल्दी तरीके से आपकी गोद में आए, आपकी बाहों में आए, तो आपको स्ट्रेस नहीं लेना है, चिंता बिल्कुल भी नहीं करना है। क्योंकि कई महिलाओं की आदत होती है कि वह जरा सी बात पर गुस्सा हो जाती हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेती हैं, तनाव में रहती हैं और छोटी-छोटी बातों पर रोती रहती हैं। तो ऐसा आपको ड्यूरिंग pregnancy बिल्कुल भी नहीं करना है। प्लीज़ अपनी इस आदत को अपने बच्चे के लिए नौ महीने के लिए छोड़ दीजिए, क्योंकि यार इसका डायरेक्ट इफेक्ट आपके बच्चे पर पड़ता है। आपका बेबी प्लेसेंटा के द्वारा आपसे जुड़ा हुआ है, वह आपकी हर अच्छी बुरी आदत को, फीलिंग्स को लेता है। अगर आप बहुत ज़्यादा टेंशन लेंगी, स्ट्रेस में रहेंगी, तो इसका इफेक्ट आपके बच्चे के माइंड पर पड़ेगा, क्योंकि गर्भावस्था के समय जैसा आप सोचती हैं, जैसा आप फील करेंगी, वैसा ही बच्चा भी करता है। आपके खुश रहने पर बच्चा खुश होता है, आपके दुखी होने पर आपका शिशु दुखी होता है। आपकी इन्हीं छोटी छोटी गलतियों की वजह से बच्चे के माइंड पर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है, उसके डेवलपमेंट में कमी आती है और बच्चा मानसिक रूप से विकलांग होता है। तीसरा रीज़न, अगर आप pregnancy के दौरान शोरगुल वाले माहौल में रहती हैं या फिर ज़्यादा लाउडली म्यूजिक सुनती हैं, हाई बेस वाला, हाई साउंड वाला, तो अपनी इस आदत को कुछ टाइम के लिए बदल लीजिए। आप म्यूजिक सुन सकती हैं लेकिन आपको तेज़ साउंड में म्यूजिक नहीं सुनना है, इससे बच्चा बहरा हो सकता है। एक रिसर्च से पता चला है कि ध्वनि प्रदूषण बच्चे को गर्भ में ही बहरा बना देता है। ऐसे बच्चों की बोलने की क्षमता पर भी इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि जब तक बच्चा कुछ सुनेगा नहीं तो बोलना कैसे सीखेगा। चौथा रीजन है, यदि आपकी एज ज़्यादा हो गई है और आप बेबी कंसीव करना चाहती हैं तो आप टाइम टू टाइम अपना चेकअप करवाती रहिए, डॉक्टर की टच में रहिए। वैसे तो pregnancy में हर किसी को टाइम से अपना चेकअप करवाना चाहिए, अपना रूटीन चेकअप कभी भी मिस नहीं करना है। आप डॉक्टर की दी हुई सभी मेडिसिन को टाइम से खाएं, सारे टेस्ट, सारे अल्ट्रासाउंड आपको करवाने हैं। यदि आपकी ज़्यादा एज है तो आपको इन सभी बातों का स्पेशली ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि आपकी अधिक एज होने की वजह से बच्चे में विकलांग होने के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसलिए मैं आप सभी को अपनी ओर से एक एडवाइस देती हूँ कि शादी होने के बाद बच्चा आप जल्दी से जल्दी कर लीजिए, नहीं तो फिर बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन आते हैं pregnancy कंसीव करने में। इसके साथ ही एक काम सभी गर्भवती महिलाओं को करना है, अपनी बॉडी में आपको विटामिन डी की कमी नहीं होने देना है। इसके लिए आप मॉर्निंग की धूप लीजिए, यह सबसे अच्छा ऑप्शन है। आपको मॉर्निंग की मात्र पंद्रह से बीस मिनट धूप लेनी है और यह भी ज़रूरी नहीं है कि आप अपना फेस करके ही खड़ी हो जाएं, आप पीठ करके भी बैठ सकती हैं, खड़ी हो सकती हैं। ऐसा करने से आपकी बॉडी में पर्याप्त मात्रा में विटामिन डी पहुंचेगी, इससे बच्चे को भी विटामिन डी की कमी नहीं होगी और आपके बच्चे को जन्म के बाद पीलिया की प्रॉब्लम भी नहीं होगी। साथ ही कैल्शियम और विटामिन डी की कमी के कारण बच्चों के पैरों में परेशानी का खतरा बढ़ जाता है, इसलिए आपको अपने डॉक्टर के द्वारा दी हुई सभी टैबलेट्स को खाना है। फ्रेंड्स, pregnancy में जूस पीना फ़ायदेमंद होता है, लेकिन बाहर का जूस पीने से खतरा भी हो सकता है। बाहर का जूस बैक्टीरिया इन्फेक्टेड हो सकता है। ड्यूरिंग pregnancy आपको कोल्ड ड्रिंक को भी अवॉइड करना है, क्योंकि कोल्ड ड्रिंक में बहुत अधिक मात्रा में प्रिजर्वेटिव का प्रयोग किया जाता है, जो आपके बच्चे को बहुत नुकसान पहुंचाते हैं। इससे बच्चे में विकलांगता भी हो सकती है। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। मुझे पूरा यकीन है कि आपको मेरा वीडियो जरूर अच्छा लगा होगा, तो आप इसे लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.